Aaj ki Baat, स्वागत। तथागत बुद्ध की शिक्षाओं में प्रेम ये बड़ा ही महत्वपूर्ण विषय है और वास्तव में देखा जाए तो हम सबके जीवन में भी प्रेम का विषय बड़ा महत्वपूर्ण है। आपने कई लोगों को देखा होगा जो ये कहते हैं कि सबसे प्रेम करो। आपने ऐसे भी लोगों को देखा होगा कि किसी से प्रेम ना करो ये भी कहते हैं। तो ये जो प्रेम करो या प्रेम ना करो, ये जो स्थिति है, इस स्थिति को तथागत बुद्ध किस तरह से मार्गदर्शन करते हैं? इस प्रश्न के संबंध में तथागत क्या चर्चा करते हैं और तथागत का प्रेम पर क्या कहना है, इस बात को आज की बात में समझेंगे। देखिएगा, जैसे कि लोगों को भूख लगती है, प्यास लगती है, तो भूख लगती है, प्यास लगती है, कोई प्यास भूख लगाता तो नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही लोग प्रेम में होते हैं, कोई प्रेम करने की या फिर प्रेम को लगाने की ऐसी कोई चीज तो नहीं होती। जैसे कि हमारे जीवन की आवश्यकताएँ हैं, उन आवश्यकताओं में प्रेम भी शामिल है। अब देखिएगा कि ये प्रेम कभी स्त्री पुरुष में भी हो सकता है, पुरुष पुरुष में भी हो सकता है, स्त्री स्त्री में भी हो सकता है, पुरुष पशु में भी हो सकता है, पुरुष पक्षी में भी हो सकता है। हम इसे कहीं बांध नहीं सकते और ये, अ, प्रेम इसके विषय में इस तरह की धारणा नहीं हो सकती। कई लोग ऐसे हो सकते हैं जो पक्षियों से प्रेम करते हैं, कई लोग ऐसे हैं जो पशुओं से प्रेम करते हैं। तो ये प्रेम प्रेम होता है। हम सामान्य रूप से इस बात को समझ सकते हैं कि ये जो प्रेम करना है ये मनुष्य स्वभाव का एक स्वाभाविक धर्म है, एक साधारण धर्म है और उसके स्वभाव में ही होता है, ये प्राकृतिक है। प्रिय वस्तु अथवा प्रिय व्यक्ति का मिलन ये निश्चयात्मक रूप से आनंददायी होता है। ये सबका अपना अनुभव होगा कि जिसको भी प्रिय व्यक्ति मिलते हैं उनको जब देखते हैं तो निश्चित रूप से आनंद हो जाता है, मन आनंद से भर जाता है। ये बात भी बिल्कुल उतनी ही सच है कि जब प्रिय व्यक्ति बिछड़ जाते हैं, मतलब प्रियजनों का विरह होता है, विछोड़ होता है, तो निश्चयात्मक रूप से दुख भी होता है।
और प्रेम की यही खासियत भी है। तो देखिए, मिलन के आनंद की कल्पना कर आदमी प्रिय वस्तु अथवा प्रियजन की ओर आकर्षित तो होता है। विषयों के दुख से दुखित होकर वह उसकी कल्पना कर आदमी वैराग्य के गीत गाने लगता है। प्रेम में होता है तो प्रेम के गीत गाता है, विछोह में होता है तो वैराग्य के गीत गाता है। कई ऐसे विरह के गीत हैं जिन गीतों को लोग गुनगुनाते रहते हैं और अपने उस प्रेम को जो जिसकी अभिव्यक्ति में ये स्थिति बनी कि उसमें बिछोह मिला तो निश्चित रूप से वे विरह के गीत गाते रहते हैं। कई लोग मनोरंजन के लिए गीत गाते हैं, लेकिन उसमें भी एक सुप्त प्रेम होता है। लेकिन ये होता ज़रूर है। अब एक ऐसी भावना जिसमें मिलन का आनंद हो, विचोह का दुख ना हो, यही भावना मैत्री की भावना कहलाती है। तथागत बुद्ध की देशनाओं के आधार पर अगर इसको समझा जाए या फिर तथागत के उपदेश के आधार पर अगर इसे समझा जाए तो ये समझना होगा कि तथागत जिस मैत्री भावना की बात करते हैं, बहुत सारे बौद्ध जन आपको ये शब्द बार बार उच्चारित करते हुए मिलेंगे कि मैत्री भावना में रहो। कई लोग ये कहते हुए मिलेंगे कि भाई हमें मैत्री भावना करनी चाहिए। कई लोग ये कहते हुए मिलते हैं कि हम मैत्री भावना में रहते हैं। तो ये जो मैत्री भावना है, ये मैत्री भावना क्या है? तो एक ऐसी भावना जिसमें मिलन का आनंद भी ना हो और विचोह का दुख भी ना हो, लेकिन मिलन का आनंद भी हो और विछोह का दुख भी हो, ये दोनों स्थितियाँ। अब अगर इस स्थिति को अगर समझा जाए तो क्या कहा जाएगा कि तथागत पूर्ण रूप से एक हृदयगत मैत्री की बात कर रहे हैं। वे पूर्ण रूप से एक दूसरे के साथ घुल मिल जाने की बात कह रहे हैं, जिसे हम सामान्य रूप से मित्रत्व कह सकते हैं, जैसे कि बंधुत्व, वैसे ही मित्रत्व। इसमें मिलन की चाहत भी हो, मिलन का आनंद भी हो और मिलन का वो आनंद भी ना हो कि जिससे दुख हो जाए, क्योंकि विछोह भी जहाँ मिलन है वहाँ बिछड़ना तो पक्का है, क्योंकि मिलन के साथ बिछड़ना ये तय बात है, ये तो प्रकृति है। जहाँ प्रकाश है वहाँ छाया भी है, अंधेरा भी है, उजाला है तो अंधेरा भी है। तो ये दोनों चीजें तो होती ही होती है, दिन है रात भी है।
ये जो स्थिति है, इस स्थिति को तथागत कहते हैं मैत्री भावना। तो हम सामान्य रूप से कहें कि जिसमें मिलन का आनंद तो हो, लेकिन बिछड़ने का दुख ना हो, ये होती है मैत्री की भावना। अगर सामान्य रूप में, सामान्य शब्दों में कहा जाए कि मिलन है, आनंद है, ठीक है, लेकिन वो सीमा पार नहीं है। बिछड़ना है, तय है, लेकिन उस बिछड़ने का दुख भी नहीं है। लेकिन एक मैत्री की जो स्तरीय भावना जो है, वो भावना उसमें जरूर है। सभी प्राणियों से प्रेम करना और सभी से मैत्री करना एक बात है। सभी प्राणियों से प्रेम करना और सभी से मैत्री करना ये एक ही बात है। आदमी को प्रेम का शूल तभी बिंगता है जब वो व्यक्ति विशेष में केंद्रित हो जाता है। कोई भी व्यक्ति ये जो बिछड़ने का जो दर्द होता है, बिछड़ने का जो गम होता है, बिछड़ने का जो दुख होता है, इसमें वो ये जो दुख उसे किसी शूल की तरह तभी चुभता रहता है जब वो किसी व्यक्ति विशेष से प्यार करता है। ये व्यक्ति विशेष से प्यार करने वाली बात नहीं है। कागज पर फैली हुई स्याही या रंगों का नाम चित्र है। अब कागज पर अगर स्याही फैल जाए या फैला दी जाए, चित्रकार उसको फैलाएगा या फिर फैल जाए, वो जो चित्र है, वो जो रंग है फैले हुए, उसका नाम है चित्र। एक जगह गिरी हुई स्याही या रंगों का नाम धब्बा होता है। तो कोई किसी व्यक्ति विशेष के साथ में इस बात को अगर जोड़ दे तो निश्चित रूप से ये धब्बा बन जाता है और जीवन धब्बा नहीं है, तो प्रेम भी धब्बा नहीं है। तो प्रेम कहीं बिछड़ने से कहीं वो प्रेम में कमी नहीं आती। और इसलिए बौद्धों की जो जीवन शैली है, इस जीवन शैली में ये बिछड़ना, इसका भी कहीं दुख नहीं होता, विरह का कोई दुख नहीं है। और इसलिए तथागत बुद्ध ने प्रेम को दुख का जनक माना है। कौन से प्रेम को? जो व्यक्ति विशेष के साथ होता है। जैसे कागज पर गिरी हुई, एक जगह गिरी हुई कोई स्याही जिसका धब्बा बन जाए, इसे वे दुख मानते हैं। लेकिन सभी प्राणियों से मैत्री करने का वो आदेश देते हैं कि जितने भी प्राणी मात्र हैं, इन सारे सारे प्राणी मात्रों से मैत्री का वो आदेश देते हैं। लेकिन अब मैत्री जो है ये तो भावना है, और जो भावना है वो तो चैतसिक भावना है। तो इस चैतसिक भावना को कैसे समझे? तो इस बात का यथार्थ यह है कि ये जो हमारा पूरा समाज हो सक, समाज है, इस पूरे समाज की हम सेवा कर सकते हैं। तो ये समाज की तो भक्ति ही हो सकती है, जिसको हम भक्ति कहें। लेकिन अगर किसी एक व्यक्ति के साथ अगर जोड़ा जाए तो वहाँ ये जो विरह का दुख उत्पन्न हो जाता है, लेकिन वहीं पर उसकी सेवा भी उत्पन्न हो जाती है। उसके साथ मिलन का भाव अपने आप चला आता है। और ये जो बात आती है, इसी बात के साथ तथागत अपने बात को समझाते हैं और फिर वो प्रेम की उस भावना को जो आसक्त प्रेम है, जो किसी एक व्यक्ति विशेष के साथ जुड़ा हुआ है, उस आसक्ति से बाहर निकलने की वो बात कहते हैं और फिर कहते हैं कि यथासंभव, तथागत कहते हैं यथासंभव आसक्ति रहित होकर ये जो प्रेमालाप है इसे संपन्न किया जाए। तो फिर आसक्ति रहित सेवा ही व्यवहार के स्तर पर मैत्री कहलाती है। और ये जो मैत्री की भावना है, ये मैत्री की भावना समाज के साथ उसकी भक्ति में और व्यक्ति के साथ उसकी सेवा में उपस्थित हो जाती है और बस यही मैत्री की भावना है। तो ये जो मित्रवत व्यवहार है इसे तथागत सिखाते हैं और ये जो मित्रवत व्यवहार है, यही मित्रवत व्यवहार इसे ही प्रेम के रूप में, जो हमारा सामाजिक प्रेम है, जिसे हम बंधुत्व कहे, मित्रत्व कहे, एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहने की भावना कहे, या फिर जिसे सहजीवन कहे, इस सहजीवन को तथागत उपदेशित करते हैं। ये तथागत का मार्गदर्शन यहाँ आता है और फिर वे कहते हैं कि आसक्ति रहित जो सेवा है, आसक्ति रहित जो एक एक जीवित जीवित प्राणी की दूसरे जीवित प्राणी के साथ जो भक्ति है, जो श्रद्धा है, जो सेवा है, जो मिलन है, जो प्रेम है, बस यही मैत्री है। और यथार्थ रूप में ये मैत्री दो जीवितों के रूप में है, लेकिन चैतसिक भावना के रूप में अगर हम इसे देखें तो ये एक ऐसे इमोशन है जिस इमोशन के साथ सभी का अच्छा हो, सभी का भला हो, इसके साथ वे जीते हैं और प्रेम के संबंध में तथागत यही मार्गदर्शन करते हैं। Aaj ki Baat में हम यहाँ रुकते हैं, मिलेंगे अगली कड़ी में किसी और जानकारी के साथ।